हरिओम फ्रेंड्स, राधे राधे। कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Hari Om Hare Krishna में। तो आप सब जानते हैं कल 17 सितंबर है 2021 दिन शुक्रवार, और कल ही हमारी विश्वकर्मा पूजा भी है और उसके साथ साथ पड़ रही है एकादशी। जो एकादशी है वो PADMA EKADASI और पार्श्वा एकादशी के नाम से प्रसिद्ध है। ये एकादशी कल है और जो इसका पारण होगा वो 18 सितंबर 2021 शनिवार को सुबह पाँच बज के पैंतीस मिनट से छः बज के सत्तावन मिनट तक है। तो ये तो हो गई व्रत की तिथि। अब बात करते हैं व्रत की विधि। तो विधि लगभग सेम है हर एकादशी के पूजन विधि की तरह कि आपको भगवान श्री कृष्ण, भगवान विष्णु की पूजा करनी है, ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करना है, भगवान को तुलसी दल समर्पित करनी है, उनको भोग लगाना है, आरती लगानी है, इस तरह से पूजा करनी है। तो चलिए अब बात करते हैं इस एकादशी के कथा की। तो इस एकादशी की कथा इस प्रकार है कि एक राजा थे मानधाता, वो बहुत ही प्रजापालक राजा थे, उनके राज्य में किसी चीज़ की कमी नहीं थी। और लेकिन एक बार ऐसा हुआ कि उस राज्य में वर्षा ही नहीं हो रही थी, बिल्कुल अनावृष्टि हो गई थी। तो सारे प्रजा भी बहुत त्रासित थे। तो सबने मिलकर राजा से कहा कि राजा आपको इसका उपाय करना चाहिए, तो आप वन में जाकर तपस्या कीजिए, ऋषि मुनि से मिलिए। तो राजा कुछ लोगों को लेकर सघन वन में गए। वहाँ जाकर जब वो घूमते घूमते ऋषि मुनि को ढूंढ रहे थे तो उन्हें ऋषि अंगिरा का दर्शन हुआ। तो वो बहुत प्रसन्न हुए ऋषि अंगिरा की, उन्होंने पूजा की और फिर जाके ऋषि अंगिरा ने उनसे पूछा कि राजन कहो क्या समस्या है। तो राजन ने कहा कि हे ऋषि, मेरे राज्य में किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है, मैं धर्मपूर्वक राजा मतलब प्रजाओं के पालन को करता हूँ, फिर भी मेरे राज्य में इस अनावृष्टि की स्थिति आ पहुँची है, सारी प्रजा त्राहिमाम त्राहिमाम कर रही है और ना अन्न है ना वर्षा हो रही है। तो इस स्थिति में मुझे बताइए कि क्या समस्या हो रही है, क्यों मेरे राज्य में ऐसा हो रहा है। तो अंगिरा ऋषि ने कहा कि देखो राजन, ये सत्ययुग है, इसमें धर्म चारों चरणों से युक्त है, लेकिन तुम्हारे राज्य में एक शूद्र भी तपस्या कर रहा है, जबकि सत्ययुग में केवल ब्राह्मणों को ही तपस्या करने की आज्ञा है। तो तुम कुछ ऐसा करो जिससे ये शूद्र जो है वो तपस्या ना कर सके। तो राजा ने कहा कि देखिए प्रभु, वो एक तो तपस्या में संलग्न है और दूसरा वो निरपराध है, तो मैं इसके लिए कुछ नहीं कर सकता। तो आप मुझे कुछ ऐसा उपाय कहिए जिससे कि मैं उसको बिना क्षति पहुंचाए, बिना उसकी तपस्या में विघ्न डाले अपने राज्य में वर्षा करा सकूं। तो ऋषि ने कहा कि अगर ऐसी बात है तो तुम भाद्र मास के शुक्ल पक्ष की इस पद्मा एकादशी को करो, तुम्हारे राज्य में वर्षा होगी। सारी प्रजा और राजा ने मिलकर उस पद्मा एकादशी के व्रत को रखा और उस राज्य में बहुत भारी वर्षा हुई और फिर से वो राज्य खिलखिला उठा, वहाँ पे अन्न के फिर से भंडार भर गए। और इस तरह से जो भी इस एकादशी के व्रत को करता है उसको अनंत पुण्य फलदायी होता है।
और इस एकादशी के दिन चाहिए कि लोग मिट्टी के घड़े में जल भर के उसको एक कपड़े से ढक के, सूती कपड़ा हो, नया कपड़ा हो, उससे ढक के या फिर उस घड़े में दही चावल भर के ऋषि मुनियों को दान करना चाहिए। ये भी हमें अनंत फलदायी, अनंत फल प्रदान करता है। और ऐसा कहा जाता है कि जो इस एकादशी के व्रत को करता है और उसके पुण्य को प्राप्त करता है, वो अनंत पुण्य को प्राप्त करता है इस एकादशी के व्रत के द्वारा। और एकादशी का व्रत आप जानते हैं कि जैसा मैं हर एकादशी में कहती हूँ, अगर आप केवल तुलसी दल समर्पित करके ओम नमो भगवते वासुदेवाय का ही अखंड जाप करते हैं तो ये व्रत भी आपके लिए उतना ही फलदायी होता है। साथ ही आप जानते हैं कल विश्वकर्मा पूजा भी है, तो सबके घर में कुछ ना कुछ लोहे की वस्तु होती है और जानते हैं विश्वकर्मा भगवान जी हमारे देव शिल्पी है, तो हमें हम कोशिश करनी चाहिए कि हम सब चीज़ों की मतलब सफाई करके उनकी पूजा करें, उन देवता को भी उनका भोग समर्पित करें। इस तरह से हम भगवान की कृपा को प्राप्त करें। तो फ्रेंड्स, आप अपना भी ध्यान रखिए और ये जो शुभ लक्षणों से युक्त विश्वकर्मा पूजा और एकादशी दोनों पड़ रही है, इस व्रत का अनुष्ठान करें, पूजा करें और ज़्यादा से ज़्यादा पुण्य को अर्जित करें। तो मिलते हैं फ्रेंड्स कोई भी दूसरी वीडियो को लेके, कोई भी अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करते रहिए। तो फ्रेंड्स, राधे राधे, हरि ओम, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, Hari Om friends, Radhe Radhe, Hari Om.